आज इस वीडियो में आप सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों को देखेंगे और वे किस पार्टी से हैं ये भी जानेंगे, यानी भारत के किस राज्य का मुख्यमंत्री कौन है और वे किस पार्टी से हैं, फोटो सहित आप देखेंगे। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं और इनकी पार्टी का नाम जनता दल यूनाइटेड है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय हैं और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी हैं और इनकी पार्टी का नाम अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस है। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा हैं और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं और इनकी पार्टी का नाम शिवसेना है। गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल हैं और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू हैं और इनकी पार्टी का नाम तेलुगु देशम पार्टी है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी हैं और इनकी पार्टी का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव हैं और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हैं और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान सिंह हैं और इनकी पार्टी का नाम आम आदमी पार्टी है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह हैं और इनकी पार्टी का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी हैं और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हैं और इनकी पार्टी का नाम झारखंड मुक्ति मोर्चा है। ओडिशा के मुख्यमंत्री का नाम मोहन चरण माझी है और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। सिक्किम के मुख्यमंत्री का नाम प्रेम सिंह तमांग है और इनकी पार्टी का नाम सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा है। असम के मुख्यमंत्री का नाम हेमंत बिस्वा शर्मा है और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है।
मणिपुर के मुख्यमंत्री का नाम एन बीरेन सिंह है और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम पेमा खांडू है और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। नागालैंड के मुख्यमंत्री का नाम नेफ्यू रियो है और इनकी पार्टी का नाम नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी है। मिजोरम के मुख्यमंत्री का नाम लाल दुहोमा है और इनकी पार्टी का नाम जोरम पीपुल्स मूवमेंट है। मेघालय के मुख्यमंत्री का नाम कॉनराड शर्मा है और इनकी पार्टी का नाम नेशनल पीपल्स पार्टी है। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री का नाम माणिक साहा है और इनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री का नाम सिद्धारमैया है और इनकी पार्टी का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का नाम मुथुवेल करुणानिधि स्टालिन है और इनकी पार्टी का नाम द्रविड़ मुनेत्र कड़गम है। केरल के मुख्यमंत्री का नाम पिनराई विजयन है और इनकी पार्टी का नाम मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी है। दिल्ली की मुख्यमंत्री का नाम आतिशी मार्लेना है और इनकी पार्टी का नाम आम आदमी पार्टी है। देश की आज़ादी के समय से लेकर अब तक भारत में जितने भी प्रधानमंत्री बने हैं या फिर राष्ट्रपति बने हैं और वे किस पार्टी से थे, जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। या फिर आपके मोबाइल स्क्रीन पर दो वीडियो और दिख रही होगी, उस पर भी क्लिक करके आप भारत के सभी प्रधानमंत्रियों और राष्ट्रपतियों का नाम और उनका कार्यकाल, पार्टी का नाम आदि जान सकते हैं।